6 अप्रैल को RBI की जो credit policy है वो आने वाली है, कमेंट्री भी होगी और पॉलिसी को लेकर ET Now Swadesh ने एक्सपर्ट्स का एक पोल करा है। पोल में क्या बातें निकलकर सामने आई हैं, हर्ष हमारे सहयोगी इसका पूरा ब्यौरा दे रहे हैं।
जी हाँ, RBI की और एक एमपीसी कंक्लूड होगी ये पर्टिकुलर हफ्ते में, और जब हम देखें तो और एक 0.25% का रेट हाइक एक्सपेक्टेड है। इकोनॉमिस्ट लार्जली यही कह रहे हैं कि RBI अभी भी अपना नज़र, अपना ध्यान इन्फ्लेशन पे रखेगा, क्योंकि इन्फ्लेशन जो कि बिलो 6% चला गया था दो महीने के लिए, अब वापस उसमें एक स्पाइक आई है सिक्स एंड हाफ परसेंट के आसपास। अब इन्फ्लेशन अभी भी स्लाइटली हायर साइड पे, और जब हम एग्री साइड पे भी देखें, मानसून के इफ़ेक्ट एग्री पे जो आएंगे, आ, उस पे भी एक RBI की नज़र रहेगी कि आ, वो कैसे प्ले आउट होता है और वो कैसे इम्पैक्ट करता है फूड इन्फ्लेशन को आगे जाके, तो वो कमेंट्री पे नज़र रखनी होगी। दूसरी जो चीज़ RBI लार्जली फैक्टर इन करता है अपने मॉनेटरी पॉलिसी में, आ, वो है कि ग्रोथ की ट्रैजेक्टरी कैसे रहती है। अब इन्फ्लेशन, अब रेट हाइक्स, काफ़ी सारे रेट हाइक्स आ चुके हैं, ऑलमोस्ट रेपो 2.75% से बढ़ा है लास्ट ईयर से, तो एक अच्छा रेपो का बढ़ान की वजह से एक ग्रोथ पे एक दबाव आ सकता है, और वो कितना दबाव आएगा एफ वाई ट्वेंटी फोर में, उस पे स्ट्रीट की नज़र रहेगी। जब लार्जली RBI का करंट एक्सपेक्टेशन है 6.4% ग्रोथ का एक्सपेक्टेशन है एफ वाई ट्वेंटी फोर में, तो अब जाके क्या रिविजन्स करेंगे RBI, उस पे भी एक स्ट्रीट की नज़र रहेगी। तो ये दो तीन चीज़ों पे स्ट्रीट की नज़र पर 25 बेसिस पॉइंट 0.25% से हाइक लार्जली ये स्ट्रीट का कंसेंसस है।